Hello dear students, this is class fifth, subject mathematics, chapter second, shapes and angles. हमने Shapes and angles के बारे में प्रीवियस क्लास में भी स्टडी किया था, जिसमें हमने बहुत सारे Shapes and angles देखे थे। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो Shapes हैं उसको हमने आइडेंटिफाई किया था। आज हम angles को थोड़ा डिटेल में देखते हैं। angles होते क्या हैं, angles के टाइप्स क्या-क्या होते हैं, इसके बारे में हम आज स्टडी करेंगे। सो स्टार्ट एंगल। एंगल क्या होता है, देखिए, an angle is the figure formed by two rays called the sides of the angle sharing a common end point called vertex of the angle. अब एंगल क्या होता है, एंगल जो बनता है ये टू रेज से मिलकर बनता है। टू रेज जब एक पॉइंट पे मिलते हैं, इस पॉइंट को हम बोलते हैं वर्टेक्स। सपोज that हम बनाते हैं, देखिए हमने बनाया रेज फर्स्ट, ये ray first and ray second. अब ray first and ray second एक दूसरे पे जहाँ पे मिलते हैं, इस पॉइंट को हम बोलते हैं वर्टेक्स। जो भी रेज मिलके जहाँ पे जिस पॉइंट पे मिलते हैं उसे हम बोलते हैं वर्टेक्स। सेकंड हम देखते हैं angles. आपने प्रीवियस क्लास में स्टडी किया होगा कि रे होता क्या है। रे हमने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था कि रेज जिसका वन पॉइंट फिक्स होता है, है जिसका one point fix and one point से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे तो सेकंड पॉइंट जो इसका होता है वो होता है इनफाइनाइट। ये लाइन कहीं तक भी जा सकती है, इसे हम बोलते हैं रे। इसके बाद हमने पढ़ा था जो लाइन, लाइन क्या होता है, जिसका नो एंड पॉइंट, इसका कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता है। लाइन यहाँ भी इनफाइनाइट तक जा सकती है, यहाँ भी इनफाइनाइट तक जा सकती है, इसे हम बोलते हैं लाइन। इसके बाद हम थोड़ा और डिटेल चेक करते हैं कि हमने लाइन सेगमेंट पढ़ा था। लाइन सेगमेंट क्या होता है, जिसके टू पॉइंट्स फिक्स होते हैं, two points, one point fix, one point fix. यहाँ से हम आगे भी लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते हैं एंड यहाँ भी लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, जिसके टू पॉइंट फिक्स, इसे हम बोलते हैं लाइन सेगमेंट। अब लाइन सेगमेंट हमने पढ़ा था एंड एक छोटी सी बात आती है कि यहाँ पर पॉइंट, अब पॉइंट क्या होता है, जैसे हमने एक पॉइंट बना दिया है पॉइंट। अब पॉइंट क्या होता है, जिसकी नो विड्थ नो लेंथ, जिसकी कोई भी न विड्थ है न ही लेंथ, इसे हम बोलते हैं पॉइंट।
इसके बाद हम आएँगे angles. अब angles जो हम आज स्टडी कर रहे हैं, angles टू रेज से मिलकर जो बनता है, रे वन रे टू। इसके बाद जो कॉमन पॉइंट होता है इसे हम बोलते हैं vertex. Getting my point? Okay, next हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ एंगल। जो angles की टाइप, इसके बारे में हम आगे स्टडी करेंगे। टाइप्स ऑफ एंगल। अब फर्स्ट होता है इसमें एक्यूट एंगल। अब एक्यूट एंगल क्या होता है? An angle less than 90 degree. जो 90 डिग्री से छोटा हो उसे हम बोलते हैं एक्यूट एंगल। सपोज that हमने यहाँ पे जो angles ड्रॉ किया है ये है 45 डिग्री angles. अब आप सोच रहे होंगे कि 45 डिग्री जो एंगल है यही एक्यूट एंगल है, बट नहीं, 90 डिग्री से जो भी छोटा है, 90 डिग्री से जो भी छोटा angles है, जैसे 90 डिग्री से छोटा हम बनाएँ तो 30 डिग्री भी हो सकता है एंड 45 डिग्री भी हो सकता है, 50 डिग्री भी हो सकता है, 60 डिग्री। तो 90 से छोटा जो भी angles बनेगा उसे हम बोलेंगे एक्यूट एंगल। इसके बाद सेकंड है राइट एंगल। राइट एंगल हमने कल भी पढ़ा था। An angle that is exactly 90 degree, जो एग्जैक्टली 90 डिग्री का होता है उसे हम बोलते हैं 90 डिग्री एंगल। जैसे ये बना एग्जैक्टली 90 डिग्री एंगल, इसे हम बोलेंगे राइट एंगल। थर्ड हमारा एंगल है, थर्ड हमारा है ऑब्ट्यूस एंगल। अब ऑब्ट्यूस एंगल क्या होता है वो हम देखते हैं। An angle that measures between 90 degree and 180 degree, जो 90 डिग्री और 180 के बीच में आता है उसे हम बोलते हैं ऑब्ट्यूस एंगल। अब हमने यहाँ पे बनाया 130 डिग्री। अब 130 डिग्री जो आ रखा है ये 90 डिग्री, जो 90 डिग्री है इससे बड़ा एंड 180 डिग्री इससे छोटा, इसे हम बोलते हैं obtuse angle. Getting my point? जो ऑब्ट्यूस एंगल है इसे हम ये 90 डिग्री से बड़ा एंड 180 डिग्री छोटा, सॉरी ये साइन ये होगा 180 डिग्री से छोटा, इसे हम बोलेंगे ऑब्ट्यूस एंगल।
फोर्थ है हमारा स्ट्रेट एंगल। अब स्ट्रेट एंगल क्या होता है? An angle that is exactly 180 degree, जिसका मेजरमेंट एग्जैक्टली 180 डिग्री हो, इसे हम बोलेंगे स्ट्रेट एंगल। जैसे हमने कोई भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की तो स्ट्रेट लाइन जो भी ड्रॉ करेंगे हम तो इसका एंगल जो भी बनेगा वो बनेगा 180 डिग्री। 180 डिग्री का इसका एंगल्स बनेगा। फोर्थ है रिफ्लेक्स एंगल। रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है? An angle that measures between 180 and 360, जिसका मेजरमेंट 180 और 360 के बीच में हो उसे हम बोलेंगे रिफ्लेक्स एंगल। हमने एंगल्स यहाँ पे ड्रॉ किया है टू टू फाइव डिग्री। जो टू टू फाइव डिग्री का हमारा एंगल्स है इसे हम बोलेंगे रिफ्लेक्स एंगल। अब टू टू फाइव एंगल हमने कैसे बनाया? फर्स्ट हमने सपोज हमने 180 डिग्री बना दिया। अब 180 डिग्री हमारा ये एंगल बना। अब 180 के बाद में आता है 200, तब आएगा टू टू फाइव, तो इससे बड़ा, तो यहाँ पे लगभग हमारा बनेगा two to five degree angles. Last हमारा है full angle. An angle that is exactly 360 degree. जो एंगल एग्जैक्टली 360 डिग्री का होता है इसे हम बोलते हैं फुल एंगल। फुल एंगल्स जो होता है वो स्ट्रेट एंगल का डबल होता है। जैसे हमने ये स्ट्रेट एंगल बनाया 180 डिग्री एंड इसी लाइन को हम यहाँ से और ड्रॉ कर रहे हैं तो इसे हम बोलेंगे 180 नीचे बन गया, 180 ऊपर। हाफ पार्ट्स को देखें तो इस पूरे पार्ट्स को अगर हम ऐड करें तो 360 डिग्री एंगल, इसे हम बोलेंगे full angle. So students, I hope कि आपको angles and types of angles के बारे में क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट हम इससे relative questions and answers next class में स्टडी करेंगे।